पहले चलती थी कोई 20, 25, 30 साल पहले, अब प्रसूता नाम की हवा नहीं चलती है, तो क्या चलता है? अब डॉक्टरों की कैंची चलती है। एक बार बोलो बांके बिहारी लाल की। अब जैसे ही जीव जो है धरती पर आता है तो जन्म लेते ही बच्चा क्या करता है बताओ? रोता है ना, और क्या बोलता है? वाह वाह वाह। वाह शब्द संस्कृत का शब्द है, मैं आपको बता ही देता हूं, ध्यान से सुनिएगा। वाह शब्द संस्कृत का है। जन्म लेते ही बच्चा संस्कृत बोलने लगता है। वाह वाह मतलब वेयर are you, आप कहां हो? कौन जिससे बात कर रहा था छठवें महीने से, वो कहां है? और यहां क्या है, एक आई है चिट्टे वालों वाली, कहती है पुत्र मेरे वल वेख मैं तेरी दादी आ गई। अरे पुत्र मेरे वल वेख मैं तेरी दादी आ गई। एक 10वें 11वें दिन आती है चिट्टे वालों वाली, वो कहती है पुत्र मेरे वल वेख मैं तेरी नानी आ गई। एक कहती है मासी आ गई, एक कहती है बुआ आ गई, एक कहती है भाभी आ गई, एक कहती है ताई आ गई, एक कहती है चाची आ गई, एक कहता है दादा आ गया, एक कहता है नाना आ गया, एक कहता है मैं फुफ्फड़ आ गया, एक कहता है मैं मामा आ गया। अरे भैया इतनी बड़ी गर्दन है उसकी और रस्सियां कितनी डाली जा रहे हो। जीव फंस जाता है, वाह वाह करके रोता है। रामायण में एक बड़ी सुंदर बात लिखी है कि भूमि परत भाडावर पानी,
भूमि परत भाडावर पानी,
जिम जीव ही
माया लिपटानी, जिम जीव ही माया लिपटानी।
बाष्पीकरण होकर के धरती से जल जाता है, आकाश में इकट्ठा होता है, वर्षा के द्वारा जमीन पर आते ही गंदा हो जाता है। बरसात का पानी है, गंदा है। ऐसे ही जीव 84 लाख नरक भोग करके, 84 लाख योनियां भोग करके, माता के गर्भ में 9 महीने उल्टा लटक करके फिर बाहर आता है, लेकिन जैसे ही जमीन का संसर्ग मिलता है वैसे ही गंदा हो जाता है। बचपन, छोटा सा बच्चा, माता क्या करती है? नहलाती है, धुलाती है और अच्छे बेड पे सुला देती है, काम में लग जाती है। आता है मच्छर और डंक मारता है। ध्यान से सुनिए, बांके बिहारी लाल की।
जागते रहना, मैं चौकीदार हूं। बांके बिहारी लाल की
जय हो।
डंक मारता है मच्छर, बच्चा तिल मिला के रोने लगता है। माँ कहती है हाय मेरे लाल नु क्या हो गया, अरे गड्डी निकालो, डॉक्टर साहब के पास ले चले। डॉक्टर साहब के पास ले जाते हैं, डॉक्टर साहब नाड़ी नब्ज देखते हैं, कोई नाड़ी नब्ज ऐसी है ही नहीं जो ये बता दे मच्छर ने काटा है, कोई टेस्ट भी ऐसा नहीं है जो ये बता दे कि मच्छर ने काटा है। डॉक्टर साहब देखते हैं रो रहा है, कुछ है नहीं, क्या करूं, तो सोने का इंजेक्शन लगा देता है, ले जा मैया सो जाएगा। और वो ये भी नहीं कह सकता माता मेरे को मच्छर ने बड्डे है, तू मेरे को इंजेक्शन का एक ठुकवाई जा रही है। बचपन का दुख, उसके खुरक हो रही है, मां समझ रही है भूखा है, आज दूध नहीं पिलाऊंगी, उसके खुरक हो रही है। उसको भूख लगी है, मां सोच रही है कल पेट भूल गया था, ज्यादा खिला दिया था, अब मैं इसको कुछ नहीं खिलाऊंगी। उसको भूख लगी है, मां समझ रही है कुछ और। इस तरह से उसके विपरीत सब कुछ होता है। फिर बड़ा हो जाता है, इतना बड़ा बच्चा, इतना बड़ा बस्ता, पीठ पे गधे की तरह लाद दिया, जा बेटा 10वीं स्कूल में पढ़ने चला जा। वहां के बिहारी लाल की, वहां सब कुछ विपरीत देखता है। कुछ और बड़ा होता है, वो अवस्था आ जाती है जिस अवस्था को कहते हैं हम आसुरी अवस्था। फिर पराई स्त्री को देखता है, उसके ऊपर टूट करके ऐसे गिरता है जैसे दीवे की लौ पर पतंगा गिरता है और अपना ही सर्वनाश कर लेता है। वहां से भी कोई बचता है तो बुढ़ापा आ जाता है और बुढ़ापे से जूझ जूझ करके रोगों से मृत्यु के गाल में चला जाता है। जैसे आए महाराज वैसे ही चले गए। गर्भ में भगवान से क्या वादा किया, तमुपायम करिष्यामि येन मुक्ति ब्रजाम्यहम्। अरे एक बार मनुष्य चोला देके धरती पे भेज के तो देखो, ढेर लगा दूंगा भगवान का भजन करके। लेकिन यहां आकर के क्या किया, पर स्त्री में गवा दिया जीवन, पराये धन में गवा दिया जीवन, पराई जमीन को हड़पने में गवा दिया जीवन, और अकारथ जीवन खो करके जैसे आए वैसे ही नरक में चले गए। तो माता ये है संसार की क्रिया, ऐसे जीव आ रहा है जा रहा है। तो कहते हैं मैया कहती है फिर भगवान मुक्ति का तो साधन बताओ, मुक्ति कैसे मिलेगी? तो भगवान कहते हैं मैया अब तू तत्व वाली बात सुन ले कि अंत में इंसान को चाहिए कि सर्वोच्च परित्याग करके परमात्मा के नाम जपते हुए किसी एकांत में वास करके अकार मकार युक्त ओंकार का ध्यान करते हुए और परमात्मा की प्राप्ति का साधन करे। श्वासों को सार्थक करें। शायद यहाँ डॉक्टर भी बैठे होंगे एक दो जरूर, एक तो डॉक्टर साहब हमारे हैं ही, मेंबर हैं, बैठे हैं क्या? हाथ उठा दे। जीव 24 घंटे में 21,600 श्वास लेता है। कितनी लेता है? 21,600। हर श्वास पर भगवान का नाम जपने का भगवान से हम वायदा करके आए हैं, प्रभु हर श्वास पर तेरा नाम जपेंगे, लेकिन यहां आकर के एक भी नाम नहीं जपते। एक रुपया गुम हो जाए तो बड़ी चिंता लग जाती है, रुपया जेब में पड़ा था कहां गिर गया, अरे यहाँ पर शास्त्री जी बैठे थे, इन्होंने तो नहीं उठा लिया। हर किसी पर शक करते हैं, लेकिन वो नहीं सोचते कि यह 21,600 का रोजाना ही घाटा हो रहा है। जो हमारी श्वासें कीमती हैं 21,600, वो अकारत जा रही हैं, बेकार जा रही हैं। मां जीव वही धन्य है जो उन 21,600 का जो है सदुपयोग करे। मैया कहती है बेटा भी सदुपयोग हो कैसे? तुमने कथा तो सुनी होगी, हमसे बड़े विद्वानों की सुनी होगी, लेकिन इन कथाओं को विद्वान नहीं सुनाते। या तो उनके पास एक ही बात कहते हैं, टाइम नहीं है, टाइम नहीं है। वो कथा भी हम शॉर्ट में कहेंगे टाइम नहीं है। कहाँ गया भैया टाइम? तुम्हारे पास 3 घंटे होते हैं, कहाँ जाता है टाइम? हर विद्वान के मुंह से सुन लो। अब सुन लीजिए बात कि किस प्रकार से 21,600 को हमने सार्थक बनाना है और सार्थक बना करके परम तत्व की प्राप्ति करनी है। हर पल परमात्मा का सानिध्य, ये समझें कि भगवान हमारे सबसे निकट हैं, सबसे समीप हैं, और उनका हम अजपा गायत्री के द्वारा जाप करेंगे। अब आपने गायत्री बहुत सुनी होगी, विष्णु गायत्री सुनी होगी, शिव गायत्री सुनी होगी, गणेश गायत्री सुनी होगी, ब्रह्म गायत्री सुनी होगी, लेकिन अजपा गायत्री आपने कभी नहीं सुनी होगी। अजपा गायत्री है क्या? तो संत लोग कहते हैं, क्या कहते हैं कि कंठ होठ फरके नहीं, कंठ होठ फरके नहीं, और सहज सुमिरन हो। अरे कहत कबीरा दास जन, ये बिरलाई जाने को।
कंठ होठ भर के नहीं और सहज ही सुमिरन होए, कहत कबीरा दास जन ये बिरलाई जाने कोय। श्री भोले बाबा कावड़ संघ धर्म भी धर्म, कर्म भी कर्म, दोनों ही करते हैं। जहां भी कोई ऐसा काम होता है पूरी सेवा अपनी पूरी टीम के साथ निभाते हैं। मैं तहे दिल से व्यासपीठ से आशीर्वाद देता हूं इन बच्चों के लिए। एक बार बोलिए भोले बाबा की
जय।
तो आइए अपने लक्ष्य पर आइए कि कंठ होठ भर के नहीं और सहज ही सुमिरन होए, अरे कहते कबीरा दास जन ये बिरलाई जाने कोई। एक ऐसा मंत्र है, एक ऐसी गायत्री है जिसको अजपा कहते हैं, और वो कैसे जपी जाती है कि न तो कंठ हिलता है न होठ फरकते हैं, और वो सहज में ही सुमिरन होती है। अब वो सहज में सुमिरन कैसे हो जाती है जब कंठ भी नहीं हिले, होठ भी नहीं फरके, तो सहज में सुमिरन कैसे हो जाती है? मैं एक पूछना चाहता हूं, आपकी समझ में आ रही है कि मैं वैसे ही बोल रहा हूं? बांके बिहारी लाल की समझ में आ रही है ना? हा? कंठ होठ फरके नहीं सहज ही सुमिरन। अजपा गायत्री की बात कर रहा हूं मैं। अजपा जो बिना जपे ही जपी जा रही है उसको कहते हैं अजपा। कैसे जपी जा रही है? तो श्वास तुम्हारी अंदर जा रही है, सो शब्द पैदा हो रहा है। शांति से सुनेंगे। श्वास अंदर जा रही है तो सो शब्द पैदा हो रहा है, श्वास बाहर आ रही है तो हंग शब्द पैदा हो रहा है। दोनों की टक्कर से बनना है सोहंग। क्या बनना है? जोर से बोलो। सोहंग का मतलब क्या है? सो माने वह, अहम माने मैं। सो माने वह, अहम माने मैं। जो वो है वही तो मैं हूं। एक बात सुनिए, कई बार पापों से इंसान यूं बच जाता है कि मैं बड़े कुल खानदान में पैदा हुआ हूं, मेरी बड़ी ख्याति है, अगर मैं ये करूंगा तो फिर दुनिया क्या कहेगी। इसलिए इंसान को ये पता ही नहीं कि मैं उस परमेश्वर का अंश हूं। रामायण कहती है चिल्ला चिल्ला के, क्या कहती है? ईश्वर अंश जीव अविनाशी,
ईश्वर अंश जीव अविनाशी,
चेतन अमल सहज सुख राशि,
चेतन अमल सहज सुख राशि।
ये जीव ईश्वर का अंश है और सुख तो इसके अंदर है, खोजता बाहर है। प्रार्थना करता है सुख मिले, सुख बसो, सुख तो तुम्हारे अंदर है, अंदर खोजिए जरूर सुख मिलेगा। सोहम, सो माने वह, अहम माने मैं, जो वो है वही मैं हूं। ये लगातार हम हर श्वास के साथ जप रहे हैं, 21,600 श्वासों के साथ में जप रहे हैं। बस हमने क्या करना है, सुरती को संसार से हटाना है, सोहम के साथ जोड़ना है और जोड़ करके अपने जीवन को 21,600 श्वासों को सफल कर लेना है। जे कर लिया तो फिर समझ लो सब कुछ कर लिया। इसलिए हे माता, ये तत्व का ज्ञान है। माँ को तत्व ज्ञान दिया, माता उसी समय वहां नदी होकर के बह गई और कपिल जी अपने वहां छोड़ करके अपने आश्रम में चले गए। गंगा सागर जहां हम लोग तीर्थ करने जाते हैं। बोलिए कपिल जी महाराज की
जय।
छोटा सा प्रसंग भगवान शंकर का, क्योंकि शंकर की कथा के बिना कोई कथा सफल नहीं होती। एक बार बोलो भोले भंडारी की
जय।
शंकर भगवान का विवाह हुआ है दक्ष की पुत्री परम सती, सती के साथ। सती के साथ विवाह करके भगवान आ गए हैं। भगवान को एक ही व्यसन है कि भगवान का भजन सुना जाए, कि कथा सुनी जाए। तो रोज अपनी घरवाली को कथा सुनाते हैं। अब कुछ घरवालियां भी ऐसी होती हैं जो ऊब जाती हैं कथा सुन सुन करके, रोज रोज यही लेके बैठ जाते हैं बाबा जी। एक दिन भगवान से कहने लगी, प्रभु इस कैलाश से आगे भी कोई दुनिया बसी है क्या? कहने लगे हाँ बसी है। तो कि चलो फिर ले चलो। भगवान ने कहा चलो। अब भगवान लेके सती को चल दिए और कहां पहुंचे? कुंभज ऋषि के आश्रम में। अगस्त जिनको कहते हैं कुंभज ऋषि। कुंभज ऋषि ने बड़ा सत्कार किया। कुंभज ऋषि कहते हैं प्रभु धन्य है पधारे, मैं धन्य हो गया, और आप उच्च आसन पर बैठो। सुंदर आसन दिया, आसन पर भगवान शंकर विराजमान हो गए।
ज्ञान ऊपर से नीचे को आता है कि नीचे से ऊपर को जाता है? ज्ञान ऊपर से नीचे को जाता है। इसलिए ये चौकी ऊंची बनाई है चौकीदार की, बांके बिहारी लाल की
जय।
ज्ञान ऊपर से नीचे को जाता है। भोले बाबा कहते हैं यहां बैठूंगा तब सुनूंगा। कुंभ ऋषि ने कथा सुनाई, भोले बाबा ने सुनी। कथा पूरी हो गई तो कुंभ ऋषि कहने लगे, महाराज कथा तो पूरी हो गई। भोले बाबा ने कहा फिर दक्षिणा, भाई कथा सुनी है तो दक्षिणा भी ले लो। कुंभ ऋषि कहने लगे दक्षिणा रहने दो महाराज की नहीं नहीं ले लो। तो कुंभ ऋषि कहने लगे फिर आप मुझको भगवान की भक्ति कैसे मिलती है ये हमको बता दो। ऋषि पूछी हरि भगति सुहाई, ऋषि
पूछी हरि भगति सुहाई,
कही शंभो अधिकारी पाए। शंकर भगवान को पता लग गया। भोले बाबा कहने लगे चलो मिलने। पर हो क्या रहा था उस समय कि सीता जी का हरण हो चुका था। राम जी सीता जी को ढूंढ रहे थे। भगवान ने सोचा कुसमय है, कुसमय जाने न कीन चिनारी, कोई पहचान नहीं की। दूर से ही कहा महाराज आपकी जय हो जय हो जय हो। सती पूछने लगी किसको नमस्कार कर रहे हो बाबा? बोले बाबा कहने लगे मेरे भगवान राम है, उनको कर रहा हूं। कि ये राम है कि हाँ, ये राम है कि हाँ। आपको कोई शक है? नहीं नहीं शक तो कोई नहीं है, पर ये तो पेड़ पौधों से पूछ रहे हैं। हे खग मृग मधुकर सेनी,
हे खग मृगी हे मधुकर
तुम
देखी सीता मृग
हे पेड़ पौधे हो, तुमने सीता जी को देखा है?
सीता मृग।
सती जी कहने लगे ये कैसे राम है, ये कैसे भगवान है जिनको ये नहीं पता हमारी घरवाली कौन ले गई। अरे भगवान नारायण है तो वो तो सर्वज्ञ है, फिर सर्वज्ञ को ये नहीं पता घरवाली कहां गई। लेने गई तो खुद ही परीक्षा दे बैठी, भगवान ने पहचान लिया।
सीता का रूप बना के गई। भगवान ने पहचान लिया, बड़ा संकोच हुआ। पति के पास आई, पति ने पूछा कैसी परीक्षा ली? तो कहा मैं तो कोई परीक्षा नहीं ली, जैसे आपने प्रणाम कर ली मैं भी कर आई, क्योंकि मैं पहले प्रणाम नहीं किया था। भगवान ने सब कुछ देख लिया और प्रण कर लिया कि अब सती से प्रेम नहीं करूंगा, क्योंकि सती ने मेरी माता सीता का रूप धारण किया। सीता मेरी मां, तो आज से सती भी मेरी मां। यही तन सती भेंट अब नाई, शिव संकल्प की नमन माई। संकल्प कर लिया। आकाशवाणी हुई, धन्य है आपने बहुत सुंदर व्रत किया। सती जी पूछने लगी कौन सा प्रण किया है भगवान? कि कोई प्रण नहीं किया। फिर कथा शुरू कर दे। कथा सुनते सुनते कैलाश पर्वत पर पहुंच गए। वहां जाकर के और बड़ा विखंड जो है, अखंड जो है वो लगा लिया। क्या लगा लिया? ध्यान लगा लिया। ध्यान लगा करके बैठ गए। सती चिंता में बैठी है, कब ताली खुलेंगी और कब भोले बाबा से बात होंगी। बांके बिहारी लाल की जय। बहुत सुंदर सेवा निभा रहा है हमारा वैदिक परिषद, हमारे उपाचार्य पधारे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। चलो भैया।
शिव नाम से है जगत में उजाला, हर भक्त के मन में शिवाला। हे शंभु बाबा मेरे भोलेनाथ, तीनों लोक में तू ही तू। हे शंभु बाबा मेरे भोलेनाथ, तीनों लोक में तू ही तू। श्रद्धा सुमन मेरा मन बेल पथरी, श्रद्धा सुमन मेरा मन बेल पथरी, जीवन भी अर्पण कर दो। हे शंभु बाबा मेरे भोलेनाथ, तीनों लोक में तू ही तू।
जय हो। जग का स्वामी है तू, अंतर्यामी है तू, मेरे जीवन की अनमित कहानी है तू। जग का स्वामी है तू, अंतर्यामी है तू, मेरे जीवन की अनमित कहानी है तू। तेरी शक्ति अपार, तेरा पावन है द्वार, तेरी पूजा मेरा जीवन आधार। धूल तेरे चरणों की लेकर जीवन को साकार किया। हे शंभू बाबा मेरे भोलेनाथ, तीनों लोक में तू ही तू। हे शंभू बाबा मेरे भोलेनाथ, तीनों लोक में तू ही तू। श्री राधे। जय बोले की।
कृपया 10 मिनट के लिए बैठे सभी, 10 मिनट के लिए सभी बैठे प्लीज।
मन में है कामना और कुछ जानना, जिंदगी भर करूं तेरी आराधना।
मन में है कामना और कुछ जानना, जिंदगी भर करूं तेरी आराधना। सुख की पहचान दे तू मुझे ज्ञान दे, प्रेम सबसे करूं ऐसा वरदान दे। सुख की पहचान दे तू मुझे ज्ञान दे, प्रेम सबसे करूं ऐसा वरदान दे। तू मेरे निर्बल को अज्ञानी को ज्ञान दिया। हे शंभु बाबा मेरे भोलेनाथ, तीनों लोक में तू ही तू। हे शंभु बाबा मेरे भोलेनाथ, तीनों लोक श्रद्धा सुमन मेरा मन मेरे पथरी, श्रद्धा सुमन मेरा मन मेरे पथरी, जीवन भी अर्पण कर दूं। हे शंभु बाबा मेरे भोलेनाथ, तीनों लोक में तू ही तू। हे शंभु बाबा मेरे भोलेनाथ, तीनों लोक में तू ही तू। हे शंभु बाबा मेरे भोलेनाथ, तीनों लोक में तू ही तू। मन में बसा तेरी मूर्ति, उतरूं मैं गिरधर तेरी आरती। मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती। मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारो मैं गिरधर तेरी आरती।
लाइन से आए, जीना झपटी ना करें, लाइन से आराम से करें आरती, लाइन से आकर के आराम से आरती करें।
आराम आराम से।
करुणा करो कष्ट हरो ज्ञान दो भगवन, करुणा करो कष्ट हरो ज्ञान दो भगवन, भव में फंसी नाग मेरे तार दो भगवन। करुणा करो कष्ट हरो ज्ञान दो भगवन, भव में फंसी नाग मेरे तार दो भगवन। दर्द की दवा तुम्हारे पास है, दर्द की दवा तुम्हारे पास है, जिंदगी दया के है भीख मांगते, मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती, उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती। मांगू तुझसे क्या मैं यही सोचूं है भगवान, मांगू तुझसे क्या मैं यही सोचूं है भगवान, जिंदगी सब नाम तेरे कर दी है अर्पण। मांगू तुझसे क्या मैं यही सोचूं है भगवान, जिंदगी सब नाम तेरे कर दी है अर्पण। सब कुछ तेरा कुछ नहीं मेरा, सब कुछ तेरा कुछ नहीं मेरा, चिंता है तुझको सारे संसार के, मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारो गिरधर तेरी आरती, मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारो गिरधर तेरी आरती।
वेद तेरी महिमा गाए संत करे ध्यान, वेद तेरी महिमा गाए संत करे ध्यान, नारद गुणगान करे छेड़ मेरा। वेद तेरी महिमा गाए संत करे ध्यान, नारद गुणगान करे छेड़ मेरा। भक्त तेरे द्वार कर रहे पुकार, भक्त तेरे द्वार कर रहे पुकार, जिंदगी दया की है भीख मांगते, मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती, मन में बसा कर तेरी मूर्ति, उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती, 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 उतारूं मैं गिरधर तेरी आरती। कर्पूर गौरव करुणावतारं संसार सारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बन्धुः च सखा त्वमेव, त्वमेव वेद्यं द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव।
हरि ओम महादेव शांतिरंतरिक्षगं शांति पृथिवी शांतिराप शांतिरोगदया शांति वनस्पतया शांति विश्वे देवा शांति ब्रह्म शांति सर्वगं शांति शांतिरेव शांति सामा शांतिरेधि। पापोहं पापकर्महं पापात्मं त्राहि संवा पाहि मां पुनरीकाक्ष सर्वे पापहरो बाबा। हस्ते पुष्पं गृहीत्वा मंत्रपुष्पांजलिं। हरि ओम जगणेन जगणमय। हाथ में फूल दे दो पंडित जी, पंडित जी ओ फूल दे दो हाथ में।
फूल दे दो शास्त्री जी।
हरि ओम महा ओम जग्नेन जग्नमय शान्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन् ते हनाकं महिमानः सचान्सुरपूर्वे साध्या शान्तिदेवा। हरि ओम एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्। हरि ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। हरि ओम नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। हरि ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुप्रियायै च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। सेवन्ति कामकुलचम्पटपाटलब्जे पुण्ये गजामि गरदेररसार पुष्पे बिभ्रप्रबाल तुलसी धर्माञ्जरे तां पूजयामि जगदीश्वर मे प्रसीद। नानासुगन्ध पुष्पाणि यथा कालो भवानि च पुष्पाञ्जलि मया दत्तं गृहाणां परमेश्वर। मंत्र पुष्पांजलि समर्पयामि। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की, भागवत भगवान।
लेते जाना रे, लेते जाना रे हरि का नाम थोड़ा थोड़ा,
लेते जाना रे हरि का नाम थोड़ा थोड़ा, लेते जाना रे हरि का नाम थोड़ा थोड़ा, लेते जाना रे हरि का नाम थोड़ा थोड़ा।